हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों के बारे में पढ़ेंगे। हमने जैन धर्म और बौद्ध धर्म में डिटेल से पहले वाले वीडियोज़ में पढ़ लिया है। यहाँ पर हम त्रिरत्नों के बारे में पढ़ेंगे। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताना दे बता देना चाहती हूँ कि त्रिरत्न कहते किसे हैं। ठीक है, तो त्रिरत्न है, यह एक संस्कृत शब्द है। ठीक है, और इस शब्द का शाब्दिक अर्थ है तीन रत्नों वाला। पालि भाषा में त्रिरत्न को ती और रतन, ती रतन लिखा जाता है। इसे त्रिगुण शरण भी कहा जाता है। ये बौद्ध धर्म व जैन धर्म के तीन घटक हैं जिनके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो देखिए, जैन धर्म के तीन रत्न, सबसे पहले मैं आपको जैन धर्म के त्रिरत्नों के बारे में बताऊंगी। तो देखिए, जैन धर्म के तीन रत्न, इन्हें रत्नत्रय भी कहते हैं। इनको सम्यक दर्शन अर्थात सही दर्शन, सम्यक ज्ञान तथा सम्यक चरित्र के रूप में मान्यता प्राप्त है। इनमें से किसी का भी अन्य दो के बिना अलग अस्तित्व नहीं हो सकता, अर्थात ये तीनों एक दूसरे से इंटरलिंक है, जुड़े हुए हैं, एक के बिना दूसरे का कोई महत्व नहीं है। और आध्यात्मिक मुक्ति के लिए ये तीनों जो रत्न हैं ये आवश्यक है। तो देखिए, जैन धर्म के त्रिरत्न कौन कौन से थे? तो सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक आचरण। तो जैन धर्म में त्रिरत्न है, इनमें सम्यक ज्ञान। सम्यक ज्ञान क्या था, मैं आपको यहाँ पर ये समझाना चाहूँगी कि जैसे सत्य और असत्य का ज्ञान, अर्थात शंका विहीन सच्चा ज्ञान ही क्या था, सम्यक ज्ञान। उसके बाद आपका आता है सम्यक दर्शन। तो सम्यक दर्शन का मतलब क्या है, यथार्थ ज्ञान के प्रति श्रद्धा, अर्थात जैसे तीर्थंकरों में विश्वास करना ही क्या है, सम्यक दर्शन। उसके बाद आपका आता है सम्यक आचरण। तो सम्यक आचरण का मतलब क्या हुआ कि भाई जैसे आ, कोई अहितकर कार्य है उसका निषेध करो और हितकर कार्यों को आचरण में लाओ, यानी अच्छे काम आप करो। तो ये आपके जैन धर्म में त्रिरत्न थे, सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक आचरण। जैन धर्म के अनुसार त्रिरत्नों का अपन पालन करेंगे तो व्यक्ति जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो सकता है और मोक्ष को प्राप्त कर सकता है।
ठीक है, तो जैन धर्म में बताया गया ना कि भाई जन्म मरण के बंधन से मुक्ति ही क्या है, मोक्ष प्राप्ति है। त्रिरत्नों के पालन के लिए आचरण की पवित्रता पर विशेष बल दिया गया है। तो ये आपके जैन धर्म के त्रिरत्न थे। अब हम पढ़ेंगे बौद्ध धर्म के त्रिरत्न। तो बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन कौन से हैं? बुद्ध, धम्म और संघ। तो ये जो त्रिरत्न है, जो तीन रत्न हैं, ये बौद्ध धर्म के सबसे महत्वपूर्ण अंग हैं। इन त्रिरत्नों पर ही बौद्ध धर्म आधारित है, बुद्ध, धम्म और संघ। तो बुद्ध, बुद्ध का मतलब क्या है कि भाई जो जागृत और महाज्ञानी व्यक्ति है वही क्या है, बुद्ध है, जैसे महात्मा बुद्ध। ठीक है, तो बुद्ध का मतलब जागृत एवं अनंत ज्ञानी मनुष्य जिसने बुद्ध के, जिसने खुद के, खुद के प्रयासों से बुद्धत्व प्राप्त किया हो। ठीक है, फिर आपका दूसरा आता है धम्म। धम्म में क्या था? धम्म में बुद्ध की शिक्षाएं थी। ठीक है, धम्म में क्या है? बुद्ध की शिक्षाएं। बौद्ध धर्म की शिक्षाओं को क्या कहा जाता है? धम्म कहा जाता है। फिर आपका आता है संघ। तो बौद्ध भिक्षुओं एवं उपा एवं बौद्ध उपासकों का संगठन ही क्या था? संघ था। बौद्ध धर्म में बौद्ध भिक्षुओं और बौद्ध उपासकों के संगठन को क्या कहा गया है? संघ कहा गया है। भिक्षु व उपासक दोनों ही बौद्ध धर्म के अनुयायी थे और आपका जो ये बौद्ध धर्म है इसके प्रचार के लिए संघ अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। और बौद्ध धर्म में मतलब जो भी व्यक्ति बौद्ध धर्म को ग्रहण करना चाहता था या बौद्ध धर्म के संघ में आना चाहता था, दीक्षा प्राप्त करना चाहता था, उसके लिए ये कहावत पहले से ही चली आ रही है, बुद्धम शरणम गच्छामि, अर्थात बुद्ध के शरण में आना। धम्मम धरणम गच्छामि, अर्थात धम्म की शरण में आना, और संघम शरणम गच्छामि, तो बुद्ध के शरण में आना, धम्म को धारण करना और संघ के शरण में आना। तो बुद्ध के समय से बौद्ध मत में जो व्यक्ति दीक्षा त्रित्व प्राप्त करते थे वो वो बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम धरणम गच्छामि और संघम शरणम गच्छामि वाले शब्द प्रयोग में लेते थे। तो यहाँ पर हमने त्रिरत्नों के बारे में पढ़ा है जो बौद्ध धर्म और जैन धर्म में होते हैं।
तो धन्यवाद दोस्तों, आज हमने यहाँ पर बौद्ध धर्म और जैन धर्म के त्रिरत्नों के बारे में पढ़ा। कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं बौद्ध धर्म के कौन से त्रिरत्न हैं और जैन धर्म के कौन से त्रिरत्न हैं। तो आप और भी नई जानकारी प्राप्त करने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़े ताकि आपको इतिहास से संबंधित और नई जानकारी प्राप्त हो सके।